नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel social Sewa. देखिए दोस्तों, हरियाणा में क्या कर रखा है कि आजकल एक परिवार पहचान पत्र पोर्टल लॉन्च किया गया है। उसमें आपके परिवार की कंप्लीट डिटेल फिल होती है, उसमें आपका सारा कंप्लीट डाटा होता है, आपके परिवार का, आपके बच्चे का, आपके माता का, आपका पिता का, आपके, आपका खुद का। दोस्तों ये परिवार पहचान पत्र है, इसमें बहुत सी गलती हो रखी है, आप उनको कैसे ठीक करवा सकते हैं। देखिए दोस्तों, आज हम बात करेंगे इनकम के बारे में। अगर आपकी family id में आपकी इनकम गलत हो गई है या फिर वेरिफिकेशन टीम के द्वारा आपकी इनकम को गलत कर दिया गया है, गलत वेरीफाइड कर दी गई है, तो आप इसको कैसे ठीक करवा सकते हैं। देखिए दोस्तों, होता क्या है कि ये परिवार पहचान पत्र है, इसमें आपके फैमिली का, आपके परिवार का कंप्लीट डाटा होता है। उसी के आधार पर आपको आने वाले समय में और भी डॉक्यूमेंट प्रोवाइड किए जाएंगे। जैसे family id में आपके जाति को दर्शाया गया है, उसी जाति के आधार पर आपको जाति प्रमाण पत्र दिया जाएगा। अगर उसमें एससी है तो आपको अनुसूचित जाति प्रमाण पत्र पाँच मिनट में मिल जाएगा। अगर आप उसमें बीसी करते हैं तो आपको बीसी सर्टिफिकेट पाँच मिनट में मिल जाएगा। उसमें आपकी इनकम गलत दर्ज है और आप इनकम प्रमाण पत्र बनवाना चाहते हैं तो आपका गलत इनकम का प्रमाण पत्र आपको पाँच मिनट में मिल जाएगा। तो दोस्तों, इस प्रकार आपका राशन कार्ड भी family id से बनेगा। अगर आपकी इनकम राशन कार्ड में एक लाख अस्सी हज़ार रुपये से कम है तो आपके बीपीएल राशन कार्ड भी family id के आधार पे बनेंगे। इस प्रकार बहुत से ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं, जैसे इस, इसको लगा लीजिए आयुष्मान आयुष्मान कार्ड को। पहले क्या था कि दो हज़ार ग्यारह की सर्वे तक के जो सर्वे किया था जिसमें उसका बीपीएल सूची में किसी का नाम दर्ज था, उन्हीं का ही आयुष्मान कार्ड बनता था। अब सरकार ने क्या किया कि आपकी family id में इनकम एक लाख अस्सी हज़ार रुपये से जिसकी भी कम है उसका आयुष्मान कार्ड बना दो। तो दोस्तों, आपका जितना भी डाटा है वो परिवार पहचान पत्र से जोड़ दिया गया है। आने वाले समय में आपको प्रत्येक डॉक्यूमेंट family id के आधार पे मिलेगा। जैसे आपका राशन कार्ड family id में आपकी इनकम के आधार पे बनेगा, आपकी जाति प्रमाण पत्र family id में दी गई जानकारी के अनुसार बनेगी, आपकी डोमिसाइल family id में दी गई जान के जानकारी के आधार पर बनेगी, आपका जाति प्रमाण पत्र family id में दी गई जानकारी के आधार पर बनेगा और आपका इनकम प्रमाण पत्र। इस प्रकार दोस्तों बहुत से ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं, आपकी किस कोई भी प्रकार की, किसी भी प्रकार की आपको स्कीम, किसी भी प्रकार की पेंशन, कोई भी जैसे बुढ़ापा पेंशन, विडो पेंशन, दिव्यांग पेंशन, कोई भी योजना का लाभ आप सिर्फ परिवार पहचान पत्र के आधार पर उठा सकते हैं। आज हम बात करेंगे family id में गलत इनकम को कैसे ठीक करवाएं। देखिए दोस्तों, हुआ क्या कि हरियाणा सरकार के द्वारा family id की वेरिफिकेशन के लिए टीम गठित की हुई है और वो टीम के मेंबर क्या करते हैं कि फ़ोन पर आपसे पूछते भी नहीं हैं, आपके परिवार में, आपके समाज में किसी और मेंबर से फ़ोन पर पूछ के कि वो क्या करता है और आपकी इनकम गलत दर्ज कर दी गई है, आप उसको कैसे ठीक करवा सकते हैं।
तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको अपनी family id देखनी है। अगर उसमें आपकी इनकम गलत दर्ज है तो आपको ग्रीवेंस के अंदर परिवार पहचान पत्र पोर्टल है, वहाँ पर ग्रीवेंस के अंदर आपको इसकी शिकायत दर्ज करनी है। साथ में एक, एक सीएम विंडो लगानी है। देखिए दोस्तों, ग्रीवेंस में आपको डॉक्यूमेंट्स क्या लगाने हैं, आपको परिवार पहचान पत्र पोर्टल पे जाएंगे और वहाँ पर उसमें ग्रीवेंस के अंदर आपको शिकायत कैसे दर्ज करनी है। जैसे आपकी इनकम कम है तो आपको क्या करना है, एक एफिडेविट बनवानी है, प्रत्येक मेंबर की उसमें इनकम लिखवानी है कि मेरे ये तो बच्चे हैं, ये स्टूडेंट है, ये मेरे माता पिता हैं, बुढ़ापा पेंशन लेते हैं या वो घर पर रहते हैं, मेरी पत्नी गृहिणी है, कोई काम नहीं करते, मैं मजदूरी करता हूँ, मेरी इनकम इतनी है। इस प्रकार की आपको आपने एक एफिडेविट बनवानी है और परिवार पहचान पत्र में ग्रीवेंस के अंदर आपको शिकायत दर्ज करनी है। जल्द ही आपकी ग्रीवेंस पे कार्रवाई की जाएगी और आपका आय प्रमाण पत्र बना दिया जाएगा या परिवार पहचान पत्र में आपकी इनकम ठीक कर दी जाएगी। तो दोस्तों, अगर आपको परिवार पहचान पत्र से संबंधित किसी भी प्रकार की कोई समस्या है तो प्लीज़ आप कमेंट कीजिए और मैं आपके कमेंट का रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। अगर रिप्लाई भी नहीं कर पाता हूं तो मैं उस टॉपिक पर वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा ताकि आपके परिवार पहचान पत्र में जो भी कोई गलती है उसको आप ठीक कर सकें। Thank you.